नमस्कार, आप सबका स्वागत है मेरे channel ATOZDISHES Usha korjani में। तो एक बार मैं फिर से आ गई आप सभी के लिए बहुत ही बढ़िया सी रेसिपी लेकर। अभी सर्दियों का मौसम आ चुका है तो आज आपके साथ मैं शेयर करने जा रही हूँ गेहूं के आटे की पिन्नी। खाने में बहुत ही बढ़िया लगती है, ड्राई फ्रूट से भरी, घी में बनी हुई और गोंद का इस्तेमाल करके आटे में से हमने बनाई है ये पिन्नी। बहुत ही हेल्दी भी है और टेस्टी भी है, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो चलिए देर नहीं करते हैं, बनाना शुरू करते हैं आटे की पिन्नी। तो सबसे पहले हम इसमें क्या-क्या इंग्रेडिएंट्स लगेंगे स्टेप बाय स्टेप मैं आपको वो बता देती हूँ। तो यहाँ पे मैंने ले लिया है 200 ग्राम गेहूं का आटा। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है 200 ग्राम घी। अब आपको ध्यान रखना है कि जितना आप आटा लेते हैं उतना ही आप घी लें। तो ये मेरा रूम टेम्परेचर पर रखा हुआ घी है। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है आधा कप नारियल का चूरा। ये आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगा, इसे Desiccated Coconut भी कहते हैं। उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है 1 कप मूंगफली। ये कच्ची मूंगफली है, छिलकों वाली, ये मैंने 1 कप ले ली है। उसके बाद मैंने यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स लिए हैं। तो ड्राई फ्रूट्स में सबसे पहले मैंने यहाँ पे लिया है काजू। तो ये करीब मैंने आधा कप काजू लिए हैं। और उसके बाद मैंने यहाँ पे लिया है दूसरा बादाम। तो बादाम मैंने यहाँ पे आधा कप ही लिए, जितने मैंने काजू लिए उतने मैंने बादाम लिए। क्वांटिटी आपके ऊपर है, आप कितनी लेते हैं। मैंने यहाँ पे आधा आधा कप लिए हैं दोनों। उसके बाद मैंने यहाँ पे इलायची का पाउडर लिया है, ये करीब मैंने 1 चम्मच लिया है, 1 बड़ा चम्मच मैंने इलायची का पाउडर ले लिया है। उसके बाद मैंने यहाँ पे चीनी ली है, ये पीसी हुई चीनी है। आप चीनी को लीजिए, मिक्सर में डालकर उसे पीस लीजिए, उसका पाउडर बन जाएगा इस तरह से। ये करीब मैंने 1 कप ली है। उसके बाद लास्ट में मैंने यहाँ पे ले ली है गोंद। ये आधा कप मैंने गोंद ली है, आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगी। देखिए कुछ इस तरह से होती है गोंद, ये बॉडी के लिए बहुत ही अच्छी होती है। चलिए बनाना शुरू करते हैं आटे की पिन्नी। तो सबसे पहले हम गैस के ऊपर इस तरह से एक कढ़ाई रख देंगे। आप देख सकते हैं चौड़ी और मोटे तले की कढ़ाई है। अब गैस को हमें धीमा कर देना नहीं है, यानी कि आंच हमें धीमी कर देनी है और मूंगफली सारी डाल देनी है। अब इसे आपको लगातार 3 से 4 मिनट तक भूनना है। आपको ध्यान रखना है कि आंच आपकी धीमी होनी चाहिए। अगर आंच तेज़ होगी तो मूंगफली जल जाएगी और पिन्नी का स्वाद बिगड़ जाएगा। तो यहाँ पे मैंने 1 कप मूंगफली ली है कच्ची वाली और इसे धीमी आंच पर लगातार आपको 3 से 4 मिनट तक भूनना है। आप धीरे-धीरे देखेंगे कि इसका कलर थोड़ा-थोड़ा चेंज होना शुरू हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पे 3 से 4 मिनट हो चुके हैं। अब गैस को हम बंद कर देंगे और मूंगफली को इस तरह से हम प्लेट में निकाल देंगे। आपको मूंगफली को ज़्यादा नहीं भूनना है, आप देख सकते हैं थोड़ा सा इसका कलर चेंज हो जाए, बस इतना ही आप भूनें।
अब इसे थोड़ा सा फैला देंगे ताकि ये थोड़ी सी ठंडी हो जाए, फिर इसके हम छिलके निकाल लेंगे। तो ये जब तक ठंडी हो रही है, हमने गैस को बंद कर दिया है। ध्यान रखना है अभी ये कढ़ाई हमारी गर्म है, इसी के अंदर हम डाल देंगे ये नारियल का चूरा। आपको गैस बंद में इसे एक मिनट तक थोड़ा सा चला लेना है। अभी आप हमारा गैस बंद है, अगर गैस ऑन होता तो ये जो नारियल का चूरा वो जल सकता था। कढ़ाई हमारी गर्म है तो ये जो नारियल का चूरा है वो बुन जाएगा अपने आप ही। तो इस तरह से एक से दो मिनट तक इसे भी चलाकर आपको भून लेना है। आप देख सकते हैं हमारी कढ़ाई गर्म थी तो ये जो नारियल का चूरा है वो इसका थोड़ा थोड़ा लाइट कलर चेंज हो चुका है। इसे भी हम इस तरह से निकाल लेंगे। तो आप देख सकते हैं हमने निकाल लिया है। अब हमने गैस ऑन कर दिया है फिर से और इसी कढ़ाई में हम डाल देंगे घी। तो यहाँ पे मैं थोड़ा सा घी डाल रही हूँ, थोड़ा सा बचा रही हूँ। जैसे ही हमारा ये घी गर्म हो जाता है तो इसी के अंदर हम डाल देंगे गोंद। तो चलिए गोंद हमने डाल दी है इस तरह से। ये मैंने करीब आधा कप गोंद ली है, आपको मार्केट में आसानी से मिल जाएगी। अब इसे हमें फ्राई करना है। तो आँच आपको धीमी रखनी है, तेज़ बिल्कुल भी नहीं करनी है। इसे धीरे धीरे आप फ्राई करते जाएंगे तो ये फूलती जाएगी। मैं आपको दिखाऊंगी। लगातार चलाते जाना है और इसे फ्राई करते जाना है। तो देख सकते हैं आप, जो ये गोंद है वो धीरे धीरे फूलना स्टार्ट हो गई है। ये पूरी फूल जाएगी तब तक इसे हमें फ्राई करना है। ये जो गोंद है इसके खाने के काफ़ी सारे फ़ायदे हैं। अगर आपको कमर में दर्द है, घुटनों में दर्द है, तो अगर आप इसे खाते हैं तो आपका ख़त्म हो जाएंगे ये दर्द। और ऊपर से सर्दियों के मौसम में अगर आप इसे खाते हैं तो बहुत ही हेल्दी है बॉडी के लिए। तो आप इस तरह से गोंद की रेसिपी ज़्यादा बनाएं सर्दियों के मौसम में और इसे एंजॉय कीजिए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जो गोंद के थोड़े थोड़े पीसेस है उसे इस तरह से अलग भी करते जाना है और थोड़ा सा दबाते जाना है ताकि हमारी जो ये गोंद है एकदम बढ़िया सी फूल के फ्राई हो जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी जो गोंद है बढ़िया तरीके से फ्राई हो चुकी है। अब इसे हम निकाल लेंगे। तो इस तरह से मैं प्लेट में निकाल ले रही हूँ इसे भी। आपको ध्यान रखना है जब भी आप गोंद फ्राई करें तो इसका पीसेस इस तरह से जो है आप देख सकते हो फूली फूली है। इस तरह से आपको फूली फूली रखनी है, तब तक आपको इसे फ्राई करना है और धीमी आंच पर इसे आपको फ्राई करना है। तो यहाँ पे मैंने सारी गोंद निकाल ली है। अब इसे हमें थोड़ा सा ठंडा कर लेना है, फिर इसकी प्रोसेस मैं आगे आपको बताऊंगी कि कैसे आपको करना है। तो सारी इस तरह से मैंने निकाल ली है। अब इसे भी थोड़ा सा हम ठंडा कर लेंगे। तो जब तक हमारी मूंगफली और गोंद ठंडी हो रही है थोड़ी, यहाँ पे मैंने काजू और बादाम ले लिए है। मैंने यहाँ पे आधा आधा कप लिए हैं दोनों और इसे एकदम मैं लंबे टुकड़ों में काट लूँगी। ज़्यादा बारीक टुकड़े नहीं करने, इस तरह से लंबे टुकड़ों में काट लेना है।
तो मैंने यहाँ पे काट लिए हैं। अब उसी घी में काजू और बादाम दोनों डाल देंगे और इसे भी एक से दो मिनट तक लगातार चलाते हुए धीमी आंच पर हम फ्राई कर लेंगे। आपको ध्यान रखना है, तेज़ आंच पर आप इसे बिल्कुल ना करें, नहीं तो ये थोड़ा सा जल जाएगा तो पिन्नी का स्वाद बिल्कुल बिगड़ जाएगा। तो एक से दो मिनट तक काफ़ी है इसे फ्राई करने में। आप देख सकते हैं हल्का कलर आ चुका है, इसे हम निकाल लेंगे इस तरह से और गैस को बंद कर देंगे। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारी जो मूंगफली है वो थोड़ी सी ठंडी हो चुकी है। अब हाथों की मदद से इसे हम इस तरह से सारे छिलके निकाल लेंगे। अगर थोड़े बहुत रह भी जाते हैं तो कोई बात नहीं, पर जितना हो उतने आप छिलके निकाल लें। और आप चाहें तो हाथों की मदद से नहीं तो कपड़े में डालकर भी इसके छिलके निकाल सकते हैं। अब इस मूंगफली को मिक्सर में डाल देंगे और इसे दरदरा पीस लेंगे। जैसे कि मैंने आपको बताया कि इसे दरदरा आपको पीसना है और अगर थोड़े बहुत छिलके रह भी जाते हैं मूंगफली के तो कोई बात नहीं, इस तरह से आपको कर देना है, इसका दरदरा पाउडर बना लेना है। अब यहाँ पे मैंने एक ओखली ले ली है। अब हमारी जो गोंद है वो हल्की सी थोड़ी सी ठंडी हो चुकी है। सारी गोंद को हम इस तरह से ओखली में डाल देंगे। इस तरह से सारी गोंद डालने के बाद इसे हम कूट लेंगे और दरदरा बना देंगे। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि गोंद को फ्राई करने के बाद इसे थोड़ा सा ठंडा कर ले और फिर ही इस तरह से ओखली में डालकर इसे कूट ले इस तरह से। तो देखिए इस तरह से कूटते जाना है और आपको ध्यान रखना है एकदम इसका पाउडर नहीं बनाना है, आपको इसे थोड़ा सा दरदरा रखना है ताकि जब हम इसे खाएं पिन्नी को तो ये जो गोंद का क्रंच है वो हमारे मुंह में आए और जो पिन्नी है वो और भी टेस्टी लगे। और ये जो गोंद है बहुत ही हेल्दी है हमारी बॉडी के लिए, इससे आपके घुटनों का दर्द, कमर का दर्द सारा ख़त्म हो जाएगा। तो इसे आप ज़रूर डालें। तो लीजिए हमारी जो गोंद है हमने दरदरी इस तरह से कूट कर तैयार कर ली है। आप देख सकते हैं मैंने एकदम इसका पाउडर नहीं बनाया है। इसे हम इस तरह से एक प्लेट में निकाल लेंगे और अब हम फिर से गैस को ऑन कर देंगे और जो बचा हुआ घी है हम वही डाल देंगे। तो देखिए डालने के बाद थोड़ा सा हम गरम कर लेंगे। जैसे ये गरम हो जाता है इसी के अंदर हम डाल देंगे गेहूं का आटा। आटे को डालने के बाद आंच को आपको बिल्कुल धीमा कर देना है और इसे आपको लगातार चलाते हुए 10 से 15 मिनट तक भूनना है। पर आपको ध्यान रखना है आंच आपकी धीमी होनी चाहिए और जैसे कि मैंने आपको बताया घी और आटे की क्वांटिटी एक होनी चाहिए। जैसे कि मैंने यहाँ पे 200 ग्राम गेहूं का आटा लिया है तो 200 ग्राम ही मैंने यहाँ पे घी लिया है। तो दोनों की क्वांटिटी एक रखें और इसे धीमी आंच पर लगातार भूनें। इसका कलर आप देखेंगे धीरे-धीरे बिल्कुल चेंज होता जाएगा और इसे हमें एकदम ब्राउनिश नहीं लाइट ब्राउन हमें कलर रुकाना है इसका। तो इसे लगातार चलाते हुए धीमी आंच पर हम भूनते जाएंगे और आप देख रहे हैं कि इसमें थोड़े-थोड़े लम्स रह रहे हैं, तो ये करछी की मदद से इस तरह से दबाते जाना है और सारे ये लम्स को ख़त्म करते हुए इसे हमें भूनना है। तो इस तरह से लगातार चलाते जाइए और इसे 10 से 15 मिनट तक भूनते जाइए।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं 10 से 15 मिनट हो चुके हैं और हमारा जो आटा है वो अच्छे से भुनकर तैयार है और इसका एकदम कलर जैसे मैंने आपको बताया कि लाइट ब्राउन होना चाहिए वो हो चुका है। तो ये हमारा आटा भुन के तैयार है। अब गैस को हम बंद कर देंगे और इस भुने हुए आटे को हम प्लेट में निकाल लेंगे। आपको आटे को अच्छे से भूनना है क्योंकि आटे की पिन्नी है, अगर आटा कच्चा रह जाएगा तो बिल्कुल नहीं अच्छा लगेगा। और चम्मच की मदद से इसे फैला देना है इस तरह से प्लेट में निकालने के बाद। और ये अभी आटा थोड़ा सा गर्म है हमारा, इसी के साथ हम डाल देंगे ये इलायची का पाउडर। इससे टेस्ट बहुत ही बढ़िया आता है और खुशबू भी बहुत अच्छी आती है। और ये गरम गरम में ही आपको डालना है और अच्छे से इसे मिला लेना है। तो यहाँ पे हमने अच्छे से इसे मिला लिया है। अभी ये आटा बहुत ही गर्म है, इसे थोड़ा सा हम ठंडा कर लेंगे। तो जब तक ये आटा ठंडा हो रहा है हमारा, यहाँ पे हमने ले लिया ये मूंगफली का पाउडर जो हमने दरदरा पीस के तैयार किया था। अब इसी के अंदर हम मिला देंगे ये भुने हुए काजू और बादाम। ये मिलाने के बाद इसी के साथ हम मिला लेंगे ये गोंद जो हमने दरदरी पीस के तैयार की थी, ये भी डाल देंगे। और इसी के साथ हम ये नारियल का चूरा भी डाल देंगे जो हमने भून के तैयार किया था। सारी चीज़ें हमने डाल दी है। अब इसे हम अच्छे से हाथों की मदद से मिला देंगे। तो जैसे कि मैंने आपको बताया कि काजू और बादाम की जो क्वांटिटी है आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने दोनों की क्वांटिटी आधा आधा कप ली है, आप चाहे तो थोड़े ज़्यादा भी ले सकते हैं और इससे कम भी ले सकते हैं। अब सारी चीज़ों को हमने अच्छे से इस तरह से हाथों की मदद से मिला लेना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं बढ़िया तरीके से इसे हमने मिला लिया है। अब जो ये हमारा आटा है थोड़ा सा ठंडा हो चुका है, हल्का सा गर्म है, पर हमें ये थोड़ा सा हल्का सा गर्म हो उसी वक्त हमने जो ये सारी चीज़ें मिलाकर रखी है वो इसमें डाल देनी है। तो हमने डाल दिया है। आप देख सकते हैं कलर कितना प्यारा सा लग रहा है। सारी चीज़ें डालने के बाद चम्मच की मदद से इस तरह से मिलाना है। आप चाहे तो हाथों से भी इसे मिला सकते हैं, अगर आप चाहें तो इस तरह से चम्मच से भी मिला सकते हैं। तो यहाँ पे हमने चम्मच से इसे अच्छे से मिला लिया है, सारी चीज़ें आटे में अच्छे से मिल चुकी है। और जैसे कि मैंने आपको बताया कि हल्का सा थोड़ा सा अभी ये गर्म है तो इसे एकदम पूरा ठंडा कर लेंगे। तो यहाँ पे हमारा जो ये पिन्नी का मिश्रण है वो ठंडा हो चुका है। एकदम ठंडा कर लेना है इसे रूम टेम्परेचर पर। और ये जब एकदम ठंडा हो जाए तो इसके अंदर हम डाल देंगे पीसी हुई चीनी। तो यहाँ पे मैंने चीनी की मात्रा एक कप ली है। आप चाहे चीनी ज़्यादा खाते हैं तो एक कप से ज़्यादा लें और अगर कम खाते हैं तो कम भी ले सकते हैं। एकदम ठंडा हो जाए तो ही आपको इस मिश्रण में चीनी डालनी है और अच्छे से इसे मिलाना है। तो देखिए ये एकदम ठंडा हो चुका था तभी हमने चीनी डाली है और हाथों की मदद से अच्छे से मिलाना है ताकि ये मिश्रण के अंदर चीनी अच्छे से घुल जाए। तो साइड से भी इस तरह से हम ये मिश्रण को उठाएंगे और अच्छे से मिला लेंगे।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो पिन्नी का मिश्रण है एकदम बढ़िया तरीके से तैयार है। बहुत ही बढ़िया सी खुशबू आ रही है। अब थोड़ा सा मिश्रण हाथ में लेंगे और इसे हाथों की मदद से दबा देंगे और इस तरह से शेप दे देंगे। तो यहाँ पे मैं अपनी उंगलियों के निशान रख रही हूँ इसमें, आप चाहे तो कोई भी शेप दे। यहाँ पे मैं पिन्नी का शेप इस तरह से दे रही हूँ। आप देख सकते हैं मेरे हल्के हल्के उंगलियों के निशान भी है। अब इसके ऊपर मैं एक बादाम को इस तरह से लगा दूंगी। तो लीजिए तैयार है। इसी तरह से हम सारी पिन्नी बना लेंगे। तो हाथों की मदद से मैं बना रही हूँ दबाकर। आप चाहे कोई भी शेप बना सकते हैं और ऊपर से मैं एक बादाम रख रही हूँ, आप चाहे तो काजू भी रख सकते हैं। तो लीजिए तैयार है बढ़िया सी पिन्नी। आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, बहुत ही टेस्टी, हेल्दी और सर्दियों के लिए तो ये ख़ास है। और आप किसी को बनाकर भी दे सकते हैं, वो भी खुश और आप भी खुश। तो ज़रूर ट्राई कीजिए। तो यहाँ पे हमारी टोटल 14 पिन्नी तैयार हो चुकी है। तो आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में बताइए आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी है। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही, कल फिर मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए थैंक यू फॉर वॉचिंग।